नमस्कार दोस्तों, मार्केट एनालिसिस के वीडियो में आपका स्वागत है। कल जैसे हमने डिस्कस किया था कि यहाँ पे शॉर्ट ट्रैप हो सकता है और वैसे ही हमको देखने को मिला। मार्केट गैप डाउन ओपन हुआ था, सपोर्ट के पास है ओपन हुआ और पहले ही कैंडल अगर आप देखते हो यहाँ पे तो एक ग्रीन कैंडल बना था दो जी। उसके बाद में हमने वो लो ब्रेक नहीं किया, एक अटेम्प्ट किया था और उसके बाद में आपको एक अच्छा सा बाउंस देखने को मिला। पहले ये जब गैप डाउन था तभी मैंने टीम में बोला था कि बाउंस आएगा, तो फर्स्ट बाउंस आया, उसके बाद में कंसोलिडेशन और हमारा जो शॉर्ट कवरिंग का लेवल था 21,132 था, वहाँ से शॉर्ट कवरिंग हमको काफ़ी अच्छा सा 150 पॉइंट के आसपास मिला था। अच्छा जो ट्रेड मिला था वो मिला था ऑप्शन में भी मिला था bank nifty में स्टार्टिंग से, जब पहला यहाँ पे गैप डाउन लगा था तब तब से हमारा यहाँ पे बाय था और यहाँ पे कंटिन्यूएशन ऊपर गया था सब। अच्छा, और ये इसमें शॉर्ट कवरिंग का जो लेवल था वो था कि 480 के ऊपर सस्टेन करता है, तो एक अच्छा सा हमको बाउंस में देखने को मिल सकता है। पर अब यहाँ पे इस जोन पे हमें लेके नहीं जाना था, क्योंकि यहाँ से अगर देखते हो तो काफ़ी अच्छा सा एक फॉल आया था, रिट्रेसमेंट हुआ है और जो डेली कैंडल है वो आपको बताएगा कि क्यों यहाँ पे हमें लॉन्ग लेके नहीं जाना चाहिए था, क्योंकि कहीं पे खुल सकता है पर वैसा कैंडल नहीं है कि हम यहाँ पे लॉन्ग करके जा सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप इस चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर करना। तो फर्स्ट यहाँ पे देखते हैं कि ये nifty का आपको देखने को मिल रहा है कैंडल। तो यहाँ पे अगर आप नोटिस करोगे तो ये जो कैंडल ग्रीन बना था यहाँ पे, उसका जो बॉडी का एंड था उसी के आसपास आज हमने हाई लगाया है 288। इसमें आपको जो रेजिस्टेंस मिलेगा वो मिलेगा 21,360 के आसपास रेजिस्टेंस है। हमारा क्लोजिंग एडजस्टमेंट हुआ है 255 पे हुआ है। अगर कल मार्केट हमें वापस 21,210 के नीचे ओपन होता है तो हम यहाँ पे फिर से गिरावट देखने को मिल सकता है हमें, और धीरे धीरे करके क्या होगा कि अब ये वापस इस जोन के आसपास आएगा। इस जोन पे अगर सपोर्ट लेता है जैसे कि लास्ट टाइम था, फिर यहाँ से जो ब्रेकआउट होगा वो आपको एक नए हाई की ओर लेके जाएगा। एक यहाँ एक बार यहाँ पे रिविजिट करना ज़रूरी है। कल यहाँ से ऊपर जाएगा कोई ट्रेड नहीं लेंगे, पर अगर नीचे की साइड गया तो एक अच्छा सा ट्रेड मिल सकता है। Similar on the bank nifty also, ये आपका प्रीवियसली जो कैंडल्स है उसके अगर आप बॉडी देखते हो ये ग्रीन वाला, उसी के आसपास से हमने यहाँ पे रिजेक्शन आज लिया है। इसमें 48,080 वापस वही हमारा लेवल ध्यान में रखना है जो हमने दो दिन पहले ध्यान में रखते थे। अगर वो नहीं निकला तो हम वापस नीचे जाएंगे। नीचे में अब आपके लिए जो इम्पोर्टेंट जोन रहेगा वो रहेगा 440। 440 के नीचे जाता है फिर से हम शॉर्ट करेंगे फॉर द टारगेट ऑफ 46,500 के लिए हम एक बार नीचे जा सकते हैं।
finnifty, इसमें जो हमारा लेवल हमने आ, कल डिसाइड किया था कि ऊपर में आपको यहाँ पे मिल सकता है 340 और नीचे में 300, इसके बीच में रिजेक्शन है, तो वहीं से हमको एक यहाँ पे होल्ड होता हुआ दिख रहा है। अब हमारे लिए इम्पोर्टेंट क्या होगा कि अगर हम यहाँ पे वापस इस लेवल के नीचे सस्टेन करते हैं 190 के नीचे, आप फिर से शॉर्ट कर सकते हो। ये आपका डेली चार्ट के हिसाब से रहता है। intraday के लिए हम आगे देखते हैं। स्टॉक के लिए बजाज फाइनेंस, अगर आप यहाँ पे बजाज फाइनेंस देखते हो stocks में, डेली चार्ट में आपको हेड एंड शोल्डर बनता हुआ दिख रहा है। यहाँ पे काफ़ी अच्छा सा शॉर्ट भी बना, आज लो भी अच्छा लगा था 7305, और उसी टाइम पे जी बिजनेस में वहाँ पे रिकमेंड दिया और यहाँ पे इसने एक अच्छा खासा बाउंस दिया था 70-80 पॉइंट्स का। तो मैंने ग्रुप में भी शेयर किया था कि हम ये यहाँ पे वीक है पर न्यूज़ में आ गया है तो यहाँ पे एसएल हिट होगा उसकी वजह से। फिर अब यहाँ पे मैं फिर से शॉर्ट करूँगा, अगर यहाँ पे वापस 7328 के नीचे अगर सस्टेन करता है तो इसमें शॉर्ट करूँगा और फिर मेरा टारगेट होगा 7000। तो यहाँ पे लेने के लिए 300 पॉइंट्स है, ऊपर में यहाँ पे आपके पास स्टॉप लॉस के ऊपर 200 पॉइंट है, पर जैसे ही आपके फेवर में चलने लगता है आपका स्टॉप लॉस मूव होना चाहिए यहाँ पे 7430 के आसपास, फिर नीचे आप एक <coughs> अच्छा सा ट्रेड नीचे की साइड ले सकते हो। H D F C M C कल जैसे हमने डिस्कस किया था, इसमें दो तरीके से आपको ट्रेड मिल सकते हैं। एक, ये लो के नीचे ट्रेड करता है, पर आज हमने गैप डाउन ही ओपन किया, फिर जैसे ये प्रीवियस डे का जो क्लोजिंग था, ओपनिंग 3129 उसके ऊपर था हमारा, तो आज का इसने हाई लगाया 3157 के ऊपर। कल हमें वापस वही लेवल ध्यान में रखना है, 3160 के ऊपर आपको फिर से इसमें बाइंग देखने को मिल सकता है। इंडोरा एक इस ये स्टॉक को भी ध्यान में रखना, क्योंकि अभी भी यहाँ से आपको एक अच्छा सा मूव ऊपर की साइड मिल सकता है। पहले ब्रेकआउट किया ये लेवल को, उसके बाद में उसी दिन जो ब्रेकआउट था शूटिंग स्टार बना, आज वापस वही जगह से सपोर्ट लेके उसने बाउंस दिया हुआ है। वॉल्यूम भी काफ़ी अच्छा सा हो रहा है, बाय में आप रख सकते हो इसको। आप कल अगर यहाँ पे फ्लैट ओपनिंग होता है तो आपको ध्यान में क्या रखना है, 212.80 उसके ऊपर होल्ड करता है तो बाय करना, पहला टारगेट 220 होगा, उसके ऊपर होल्ड करेगा तो नेक्स्ट टारगेट 236 होगा। आपके लिए कल का स्टॉप लॉस यहाँ पे अगर आप 212 पे एंटर करते हो तो 208 रखना, 4 पॉइंट ही स्टॉप लॉस रखेंगे, ऊपर में हमारा 8 पॉइंट रहेगा वन इस टू टू, और उसके बाद में होल्ड करता है तो ट्रेल करके 236 तक जा सकता है। अब बात करते हैं option chain की। bank nifty 48,000 काफ़ी अच्छा से यहाँ पे हमें पुट में शॉर्ट देखने को मिल रहा है, पर on the other side call as well 27 lakh. हमारे लिए इम्पोर्टेंट क्या रहेगा अब कि नीचे में 47 एट हंड्रेड में जो कॉल आठ लाख है अभी, उसमें हमें यहाँ पे फर्दर इंक्रीज होता हुआ दिख रहा है। और उसके बाद में जो अनवाइंडिंग होता है 48,000 के पुट में एक अच्छा सा आपको डीप देखने को मिल सकता है। वापस कहाँ तक? पहला आएगा 47,480, तब आपको प्रॉफिट बुक करना है, वेट करना है। 47,440 ब्रेक होता है, वापस शॉर्ट करना है 100 पॉइंट का एसएल रख के, ये क्लियर रहेगा। शॉर्ट कवरिंग के लिए 48,080 के ऊपर ट्रेड करना जरूरी है। nifty की बात कर लेते हैं। नेक्स्ट जो रहेगा मंथली एक्सपायरी रहेगा, दोनों सेम डे रहेगा, 28 को नेक्स्ट थर्सडे रहेगा। मंडे छुट्टी है तो कल यहाँ पे थोड़ा साइडवेज हो सकता है, या तो फिर एक वन वे जाएगा अभी, क्योंकि कॉल का प्रीमियम बढ़ चुका है। कल उन्होंने पुट का प्रीमियम लिया था, अब नीचे की साइड अगर एक वन वे जाता है तो आज जिन्होंने हायर एंड पे कॉल शॉर्ट किया उनको बेनिफिट मिल सकता है। तो सपोर्ट कहाँ पे है? As per the O I twenty one thousand three hundred and twenty one thousand two hundred पर मेरे लिए जो सपोर्ट होगा 21,210। अगर 210 ब्रेक करता है तो ये वापस जाएगा नीचे 21,080, 86 के लिए। 86 ब्रेक होता है तो वापस हम 950, और इस बार अगर 21,000 भी ब्रेक होता है तो 21,600 के लिए लेवल ओपन होगा। ऑन द अदर साइड हमें यहाँ पे ध्यान में क्या रखना है, अगर ये 360 के ऊपर होल्ड होता है तो शॉर्ट कवरिंग आएगा, वो आपको वापस 21,500 लेके जाएगा। तो ये दो चीज़ आप ध्यान में रखना। फिर nifty का मंडे का एक्सपायरी है तो इसको भी कवर कर लेते हैं। और कुछ लास्ट टाइम रिक्वेस्ट था कि सेंसेक्स को भी कवर करना, तो आज वो भी हम देख लेंगे इंट्राडे चार्ट के अभी। फिर nifty सपोर्ट के लिए जो अभी है 21,300, ऑन the other side resistance है 21,500 है, राउंड फिगर है। पुट की साइड अनवाइंडिंग देखने को मिल रहा है, similar on the other side call में भी देखने को मिल रहा है। आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा 21,360, इसके नीचे सस्टेन करता है तो वापस 21,200 जाओगे, 21,430 के ऊपर होल्ड करता है तो वापस 21,600 तक जा सकते हैं। सेंसेक्स इसका कल एक्सपायरी है और जो क्लोज हुआ है 71,065 पे हुआ है। यहाँ पे आ, मैं शॉर्ट कैरी करके जाने वाला था कॉल 71,000 का, फिर एट द एंड मैंने लास्ट में उसको बुक कर लिया था आ, क्योंकि वहाँ पे इतना कॉन्फिडेंस नहीं आता। मैं आ, अभी वही प्रैक्टिस कर रहा हूँ, यानी कि मैं प्लान कर रहा हूँ कि मैं फिर nifty bank nifty में ही फोकस करूँ, बाकी को रहने दूँ। निप, फिर nifty तो भी ठीक है compare to Sensex and mid cap. यहाँ पे आपको अगर शॉर्ट करना है तो क्या देखना है कि अगर मार्केट वापस 70,940 के नीचे होल्ड करने लगता है तो आप 71,000 का कॉल शॉर्ट कर सकते हो। पुट के लिए आपको नीचे में अच्छा सा ट्रेड तभी मिलेगा जब आप 880 के नीचे होल्ड करने लगोगे, तब आप वहाँ पे पुट ले सकते हो, यहाँ पे एट द मनी, या तो फिर नेक्स्ट, नेक्स्ट वीक का आप एक एक्सपायरी का पुट बाय कर सकते हो।
तो यहाँ पे हम सेंसेक्स लगा देते हैं, ये सेंसेक्स को। तो अभी जो क्लोजिंग हुआ है उसका एडजस्टमेंट है 70,865 हुआ है, फ्यूचर में 71,065 है। तो आपके लिए इम्पोर्टेंट रहेगा ये लेवल, ये कैंडल का एंड है, वही कैंडल का ग्रीन का भी क्लोजिंग है। तो 70,486 तक एक बार जा सकता है। हमारे लिए शॉर्ट बनेगा 880 के नीचे, जितना सस्टेन होता है शॉर्ट हम नीचे की साइड कर सकते हैं। शॉर्ट कवरिंग के लिए आपके पास जगह नहीं, क्योंकि यहाँ से ऊपर जाएगा पहला रेजिस्टेंस आएगा 100, सेकंड आएगा 180 और उसके बाद में आएगा 300। <coughs> तो हर एक 100 पॉइंट पे आपको वहाँ पे रुकावट देखने को मिलेगी। नीचे में स्मूथली जा सकता है, ऊपर में रुक रुक के जाएगा। अब बात करते हैं intraday में हमें कैसे ट्रेड करना है और फिर ग्लोबल क्यूज भी देख लेते हैं। एक ग्लोबल क्यूज पहले देख लेते हैं। ग्लोबल क्यूज में अभी डाउ जोन्स का जो फ्यूचर है 230 पॉइंट्स ऊपर दिखाई दे रहा है और कल जिस हिसाब से गिरा था, आज हमें हमारा मार्केट वैसे नहीं गिरा था, तो हमने यहाँ पे ऑलमोस्ट ये एक डिस्काउंटेड है कि आज डाउ जोन्स अच्छा क्लोज होने वाला है। बाकी आपको जो ध्यान में रखना है यूएसडी आईएनआर आज विक्स भी कम हुआ है, यूएसडी आईएनआर बढ़ रहा है। 83.30 के ऊपर आपको एक शूटअप देखने को मिलेगा जो 84 के ऊपर लेके जाएगा, जो इंडियन मार्केट के लिए सही नहीं रहेगा। क्रूड ऑयल भी नीचे आया, जैसे हमने बात किया था, 80 होल्ड नहीं करेगा तो ये वापस नीचे जा सकता है। अब बात करते हैं हमारा intraday चार्ट की। तो पहले हम हर बार क्या करते हैं कि हमारा फिबोनाची लेवल देखते हैं। तो हम यहाँ से अगर ड्रॉ करते हैं, जहाँ से हमने फॉल किया था, जब जहाँ से हमने बाउंस किया, तो एग्जैक्ट 50% फिबोनाची 21,287, हाई लगा 21,288। अब हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहेगा कि अगर यहीं से रिवर्सल होता है तो जो प्रीवियस ट्रेंड होता है वो कंटिन्यूएशन कर सकता है। उसके लिए सेफ ट्रेडर के लिए रहेगा 21,125 के नीचे शॉर्ट करना। एग्रेसिव ट्रेडर हो तो आप यहाँ पे 188 के नीचे शॉर्ट कर सकते हो। उससे भी एग्रेसिव हो तो यहाँ पे जैसे मैं बोला 210 के नीचे शॉर्ट कर सकते हैं। यहाँ पे गैप अप ओपन होता है और पहले ही पाँच मिनट में आप 280 के नीचे आ जा आते हो तो भी यहाँ पे शॉर्ट बनेगा। अगर यहाँ पे फ्लैट ओपनिंग होके भी ये लेवल ब्रेक होता है तो भी शॉर्ट करना है। लॉन्ग कब करना है? फ्लैट ओपनिंग होके कंसोलिडेशन करके सेकंड हाफ में 21,288 ब्रेक होता है तो यहाँ पे आप लॉन्ग करोगे फॉर द टारगेट 360। 360 हमारे लिए एक रेजिस्टेंस का काम करेगा। तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट लेवल जो है वो मार्क करके छोड़ देते हैं। तो ये हो गया हमारा nifty का। bank nifty, इसमें फिबोनाची लगा देते हैं।
इसने 61% के ऊपर क्लोज किया है, तो इसका जो इम्पोर्टेंट जोन बनेगा वो बनेगा ट्रेंड लाइन से, यहाँ से आएगा ये पॉइंट। तो इसका ऊपर में जो यहाँ पे रेजिस्टेंस है 48,080 जो हमने बात किया आगे, 4880 आपका रेजिस्टेंस का काम करेगा। फ्लैट ओपनिंग होता है, यहाँ से ब्रेकआउट देता है 940, तो यहाँ पे आपको अनदर 140 पॉइंट ऊपर जाता हुआ दिखेगा। गैप अप ओपन हो जाता है ये लेवल के आसपास, तो यहाँ पे एक शॉर्ट अपॉर्चुनिटी बनेगा आपके लिए, जो वापस आपको लेके आएगा 700 के आसपास, तो यहाँ पे आप प्रॉफिट बुक कर सकते हो। गैप डाउन ओपन होता है, बाउंस में अगर रिजेक्शन वापस होता है तो भी इसको शॉर्ट कर सकते हो। पहला टारगेट 545 और धीरे धीरे करके यहाँ तक एक बार आ सकता है 360 से लेके 400 तक। ये एक आपका रेजिस्टेंस जोन है जो हमने डिस्कस किया था, तो यहाँ पे कोई भी बाई नहीं करना है। इधर इसी जगह पे होल्ड हो जाता है, कंसोलिडेशन करके फिर ब्रेकआउट देता है तो बाय कर सकते हो फॉर द टारगेट ऑफ 440। नीचे में शॉर्ट करने के लिए आइडल शॉर्ट रहेगा 230 के नीचे, तब आप इसको अच्छे से शॉर्ट कर सकते हो। सेंसेक्स में शॉर्ट के लिए लेवल जो रहेगा 610 रहेगा और एग्रेसिव ट्रेडर हो तो शॉर्ट करने के लिए यहाँ पे 780 है, उसके नीचे शॉर्ट करना है। लॉन्ग करने के लिए फ्लैट ओपनिंग होता है, हाई के ऊपर सस्टेन करता है तो बाय यहाँ पे कर सकते हो 100, जैसे बताया 100, 200 एंड 300 तीनों जगह पे आपको रेजिस्टेंस अब देखने को मिलेगा। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ आज का ये वीडियो पसंद आया होगा, अच्छा लगा तो दोस्तों लाइक एंड शेयर जरूर करना। थैंक यू दोस्तों, मिलता है नए वीडियो में। Take care, bye bye.